24 गियर वाला ट्रैक्टर ये है जो Dynatrac है। मैं और यहाँ पर देखिए सिंक्रो शटल का गियर लीवर दे रहा है और साइड में हैंड वाली। सो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ बहुत ही बढ़िया होंगे। आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और देख सकते हो मैं जो Massey Ferguson 241 DI Dynatrac का एक नया मॉडल, तो इस ट्रैक्टर का हम रिव्यू करेंगे, साथ में ही क्या कुछ फीचर दिए गए वही यहाँ इस वीडियो के अंदर देखने को मिलेंगे। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और इस Dynatrac का लाभ उठाएगा और अपने घर भी ज़रूर लाएगा। तो देखिएगा यहाँ पर जो Dynatrac दे रहा है 241 DI Massey Ferguson की बैजिंग है जो काफ़ी बढ़िया दे रही है। और मैसी के हर मॉडल में ज़्यादातर यही आपको ब्रांडिंग का जो फॉर्मूला है वही देखने को मिलता है। और Dynatrac का स्टिकर है वो यहाँ पर कंपनी काफ़ी मस्कुलर मस्त जो है इस शेप के बोनेट के ऊपर मेंशन कर रही है। और देखिएगा आगे की साइड में सॉकर स्टाइल में दोनों ही हेडलैम्प देखने को मिलेगा और बीचों बीच मैसी का लोगो देखने को मिल जाता है। और बम्पर है काफ़ी डिजाइन आकृति के साथ इसको बनाया गया है जो देखने में भी काफ़ी बढ़िया लगे और वेट के रूप में भी काफ़ी बढ़िया रहे। और देखिए यहाँ पर एयर क्लीनर जो फ्रंट पर दिया गया है काफ़ी बढ़िया सिस्टम है। और जो इसके अंदर सिस्टम दिया गया पावर स्टीयरिंग का, तो देख सकते हो पावर स्टीयरिंग दिया गया है, सिंगल पावर स्टीयरिंग के साथ में ही आता है। और जैसे कि इसका जो आगे वाला एक्सल है फ्रंट एक्सल वो नॉन एडजस्टेबल है और काफ़ी हैवी है, ट्रैक्टर के मुताबिक काफ़ी हैवी दिया गया है। जैसा कि आपने Dynatrac का रिव्यू ज़्यादा यानी कि पहले भी देखा होगा और अभी भी देख रहे हैं, तो देखिएगा इसमें सेंसेस वगैरह देखिएगा क्या कुछ हुआ है। तो दोनों साइड में वही ब्रांडिंग देखने को मिलेगा। जो इसका डीजल टैंक दिया गया है वो 55 लीटर का डीजल टैंक दिया गया है, काफ़ी बढ़िया सिस्टम है। और यहाँ पर साइलेंसर के ऊपर एक सेफ्टी कार्ड भी दिया गया है जो गर्म होता है तो कोई हाथ वगैरह ना लगे, तो काफ़ी बढ़िया है। और यहाँ पर देखिए रेडिएटर तक जाने के लिए जैसे कि कचरा वगैरह घुसे तो यहाँ पर प्लेट लगाई गई है, काफ़ी बढ़िया है। दोनों साइड में वही प्लेट देखने को मिलेगी और कूलेंट दिया गया है यहाँ पर। और इसका प्लेटफॉर्म तो बात ही मत करो कि इतना गजब है, तो आप देख पाएंगे। तो प्लेटफॉर्म काफ़ी बढ़िया दिया गया, खुला स्पेस दिया है, काफ़ी जगह भी दी गई है जो ऊपर चढ़ सकते उतर सकते और ट्रैक्टर को कंट्रोल वगैरह चलाने में कोई दिक्कत ना हो, तो काफ़ी खुला स्पेस साइज में प्लेटफॉर्म दिया गया है। और साइड शिफ्टर गियर सिस्टम भी दिया गया है। सीट दी गई वो एडजस्टेबल दी गई है, आगे पीछे हाइट वेट के अनुसार कर सकते हो। और सिंक्रो शटल का लीवर भी देखने को मिलेगा, सिस्टम देखने को मिलेगा जो 12 forward and 12 reverse gear system के साथ में आता है। 24 गियर वाला ट्रैक्टर ये है जो Dynatrac है। मैसी का साहब काफ़ी बढ़िया ट्रैक्टर यही देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर देखिए सिंक्रो शटल का गियर लीवर दे रहा है और साइड में हैंड वाली रेस देखने को मिलेगा, मीटर देखने को मिलेगा डीजल मीटर के साथ में ही। और बाकी सब जो स्विच वगैरह दी गई वो सेम ही देखने को मिलता था। और यहाँ पर चार्जिंग का 12 वोल्ट का पोर्ट दे रहा है और साइड में मिरर देखने को मिल जाता है।
ऑयल वाले ब्रेक्स देखने को मिलेंगे, ऊंचे पावदान में दिया गया। यहाँ पर आपको ये फुट रेस देखने को मिलेगी। और गियर सिस्टम है वो 12 फॉरवर्ड एंड 12 रिवर्स दिए गए हैं। और यहाँ पर देख सकते हो राइट हैंड साइड में देखिए यहाँ पर डीसी और पीसी में ऑटोमेटिक ड्राफ्ट कंट्रोल देखने को मिलेगा। और पार्किंग का लीवर है वो यहाँ पर दिया गया है। और डुअल क्लच के साथ में आता है, ये डुअल क्लच में आता है। और ये हाई लो मीडियम का गियर लीवर इस साइड में दिया गया, लेफ्ट साइड में। और पीटीओ का दिया गया, LPTO, GSPTO, MSPTO वगैरह सब कुछ यहाँ पर सिस्टम दिया रही है, काफ़ी बढ़िया। सो काफ़ी बढ़िया है। और ऊपर से ट्रैक्टर को इस प्रकार से दिख रहा है, सॉकर स्टाइल में दिया गया बोनेट वगैरह, सो काफ़ी बढ़िया है। और अभी आगे वाले टायर दिखा देते हैं। इसके जो टायर दिए गए 6 00 16 के दिए और 6 50 16 के भी आते हैं इसके अंदर, 7 50 16 के भी आते हैं। और बैक वाले टायर में आपको एक्स्ट्रा वेट देखने को मिलेगा। साथ में ही अपोलो को टायर जो कंपनी दे रही है 13 से 28 के और 14 9 28 के भी दे रही है। और बैक साइड में आपको जस्ट सीट के पीछे ही एक जो इसका जो टूल बॉक्स दिया गया फैब्रिक का काफ़ी बढ़िया दिया गया बड़ा सा, और रिफ्लेक्टर बोतल होल्डर दिया गया है। और यहाँ पर हैंडल दिया गया है एक्स्ट्रा बंदा बैठने के लिए। और बैक साइड का व्यू इस प्रकार से कुछ देखने को मिलता है। और साइड में जैसा कि देखिए यहाँ पर बैक लाइट दी गई है जो ऑन ऑफ पीछे से ही कर सकते हो। टेल लाइट है वो काफ़ी बढ़िया दिए गए। और जो रियर एक्सल दिया गया काफ़ी हैवी, ट्रैक्टर के मुताबिक माने तो काफ़ी हैवी ट्रैक्टर दिया गया। जो इसका एक्सल दिया गया सॉरी वो काफ़ी हैवी दिया गया। हिच है वो एडजस्टेबल है, ऊपर नीचे कर सकते हो, सो आपके अनुसार ही। टॉपलिंग है 3 लिंकेज में आता है। सो अब लिफ्ट के बारे में बात करें तो 2000 kg की इसके अंदर लिफ्ट कैपेसिटी आ जाती है। इसकी क्षमता है वो 2000 kg तक उठा सकता है। सो काफ़ी बढ़िया सिस्टम दे रही है। हर कोई ट्रैक्टर के पार्ट को देखने जाए तो काफ़ी हैवी दिया गया ट्रैक्टर, काफ़ी मजबूत है। सो Dynatrac के बारे में जैसा कि आपने रिव्यू देखा, और कोई आपका सवाल बाकी रहा हो तो वो कमेंट बॉक्स में कर सकते हो, उसकी कोई फिक्र ना करिएगा। और Dynatrac को ऐसा बनाया गया जो किसानों की उम्मीदें हर कोई पूरी कर सकता है ये Dynatrac आने के बाद में। और 2 साल हुआ है ट्रैक्टर आने में समय, जैसा कि आप देख पाओगे इस वीडियो के खातिर भी बता रहा हूँ, तो काफ़ी बढ़िया है। और Dynatrac का रूप रंग है जो मैसी के और भी एक्स्ट्रा ट्रैक्टर आते हैं उनसे थोड़ा बहुत हटके ट्रैक्टर को ऊंचा बनाया गया है। इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो भी काफ़ी ऊंची साइज में दिया गया है, दूसरे ट्रैक्टरों से काफ़ी ऊंचा दिखता है। तो काफ़ी बढ़िया, देखने में भी काफ़ी बढ़िया लग रहा है और काम करने में भी काफ़ी बढ़िया है। जो सिंक्रो शटल का इसके अंदर गियर लीवर जैसा कि सिस्टम आता है उसके हिसाब से ही 12 आगे और 12 पीछे में ट्रैक्टर को आगे पीछे दोनों स्पीड में सेम स्पीड में आप ट्रैक्टर को चला सकते हो। ये काफ़ी बढ़िया सिस्टम है।
और तो इस ट्रैक्टर के अंदर आपको क्या कुछ देखने को मिलता है वो आपने देखा ही है, और ज़्यादा कुछ बताऊंगा नहीं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, और एक शानदार वीडियो के साथ में मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान जय किसान। आपका दिन शुभ और मंगल हो। और हाँ, वीडियो के लास्ट में ये कहना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। और मिलते हैं एक शानदार वीडियो के साथ में। धन्यवाद।